Capital Smartity में अगर आप साथ मुर्ला का घर बनाद चाहते हैं और आपके पास plot खरीदने के लिए ज्यादा payment cash in hand नहीं है तो आप society की तरफ से developed and possessionable plot सिर्फ 20% down payment पर procure कर सकते हैं और 30% पर plots का number भी allocate कर वा सकते हैं जी हाँ Capital Smartity में Overseas Prime 1, Sector D में ये options available हैं plot ये कीमत है 54,40,000 रुपे और 20% down payment यानि 10,88,000 रुपे यहाँ पे आप plot की booking ले सकते हैं first of all, ये sector जो ये काम बनता है, इसमें plot किन sizes की है, इस plot के साथ जो amenities society की तरफ से offer के जाएंगी, इस video में मैं तमाम details, briefly explain करूंगा कि ये जो sector है, इसकी location कहां पर है और तमाम चीज़े है, इस वकिन पर Capital Smartity का master plan देसते हैं, master plan में जो आज की जी वीडियो है, जिस sector के हवाले स ये sector बनता है, sector D, overseas prime 1 का, मैं डेटेल से आपको पुरा map explain करता हूं, सबस्वाले देखें, sector D में तो limited streets है, और limited lanes है, यानि कि से 2 lanes है, और इसमें total बनती है, 9 streets, ये 9 streets बनती है, अब इसमें अगर बात करें हम के possessionable plots की, तो तुमाम के तुमाम plots जो हैं, वो इस वक्त जमीन प आपको ये सारे plot जो sector D के मिलते हैं, अगर हम बात करें, access number 1 से है, gate number 1 से, तो इस access center होने के बाद, right side जो linear park है, इस से जाते हैं, तो एक रस्ता ये वाला connect करता है, sector D को, और दूसरा जो linear park के साथ रस्ता है, वो connect करता है, जो sector D और sector E को divide करता है, ये वाला रस्ता connect करता है, नाइन स्टीट को, तो टोटल तीन access points बनते हैं, इस block के specifically, अब block के अगर land की बात करें, और लोकेशन की बात करें, सबसे पहले तो इसकी north side पर देखें, तो sector B बनता है, C बनता है, और यहीं से आपको पूरा चहान डैम का view मिलता है, अगर आप घर बना के यहां पर रहते ह आप इसे कहलें के south east side पर कहलें, जहां पर जिरार कैम्प है, वो बिल्कुल सामने है, और बीच में कोई hurdle नहीं है, यानि के बीच में कोई high rise building नहीं आएगी, को ऐसाच को बड़ी society नहीं है, को block नहीं है, तो आपको यहां से direct view जो मिलता है, वो इस side का मिलता है, तो इस लि बॉकिंग करवास्ते हैं, और तमाव मिनिटेज, अंडर ग्राउंड वाटर, अंडर ग्राउंड सेवरेज, अंडर ग्राउंड एलेक्रिसिटी, अंडर ग्राउंड इतनी तमाव मिनिटेज हैं, वो साइट पे अवेलेबल हैं, इसके साथ साथ streets की proper carpeting हो चुकी है, और street poles ब्लॉक में इस्टॉल्ड हैं, और दो साइट पे ब्लॉक के लीनियर पार्क आता है, जिसमें आपके walking tracks बने होंगे, और अगर ब्लॉक की west साइट पर देखें तो यहां भी आपको लीनियर पार्क मिलते हैं, और ब्लॉक के back साइट पे एक water body भी है, और यहां पे एक पार् से plot होंगे यहां पे, टोटल अकर 9 streets काउंट करें, 20-25 plot पर street हैं, तो आपके टोटल नंबर जो आकर बनता है, तकरीपन 200 के आसपास नंबर बनता है, और तमाम के तमाम plot एक साइज के एक ही elevation के साथ यहां पे इस sector में available हैं, फस्ट अफॉल यह जो block है sector D, overseas prime 1, इसको 2021 में ल available नहीं है, अगर हम बात करें in general, कि यहां पे कितनी lanes हैं, कितनी streets हैं, तो यहां पे total 9 streets हैं, और इसमें लेन्स की बात की जाए, तो total 2 lanes बनती है, अच्छी बात इस block की यह है, कि इसमें तमाम के तमाम plot जो हैं, वो सिर्फ साथ मरला के हैं, तो जब यहां पे तमाम residential plots पे construction मक करमल हो जाएगी, तो इस पूरे block की symmetry जो है, वो एक जैसी हो जाएगी, यानि कि अगर आप block के अंदर जाते हैं, किसी भी street में, तो आपको एक ही size से खर नजर आएंगे, elevation जार सी बात है, अपनी choice की रख सकते हैं, जहां पर society ने विलाज बनाए हैं, वो सारी streets को एक elevation पर यानि कि exterior तमाम plots का एक जैसा होता है, इस case में अगर आप खुद plot लेकर construction करते हैं, तो आपके ओपर ऐसी कोई पबंदी नहीं है, अगर हम बात करें इस block के location की, तो इस block के location है, वो बहुत अच्छी location है, क्योंकि entrance gate के बिल्कु left side पे, जो entrance gate number 3 है, उसके बिल्कु left side पे इस block के location है, और entrance gate number 1 के right side पे इस block के location है, यानि दो gates के दर्मयान ये block आता है, elevation wise जो block है, इसकी land को अगर देखें तो land इसकी बहुत अच्छी elevation है, यानि यहां पे आपको कोई filling या depression का point नहीं मिलता, क्योंकि सारा block जो काफी elevated है, और इस block में जब आप construction वारा करेंगे अपने unit पे तो definitely आपके plot से बहुत अच्छा view बनेगा, एक side से आपका back side पे जिरार केमप वाली side का view बनता है, और back side से, right side से आपका, यानि कि आप north east side से देखें, तो आपको चहान damn का view मिलता है, तो दोनों side से view जो बहुत अच्छा बनता है, second is block के location में जो एक एहम point है, कि इसमे दो linear parks मुझूद है, यानि दो linear parks से मुझूद है, कि टोटल से 9 streets हैं, और 9 streets के लिए society की तरफ से 2 linear parks है, एक block के front पे और एक block के left side पे, यहां से आप definitely अपने walk करनी हो, तो linear park के अंदर walking track बने होंगे, और greenery के point विए से बहुत अच्छी landscape तमाम के तमाम घरों के मिलेगी, अ जहां साथ हमारी website विजिट करना मत भूलें, www.makansolutions.com, अगर आपको यह वीडियो ची लगे तो प्लीज दू लाइक, कमेंट and शेर और चैनल को सब्राइब करना मत भूलें, एरिजवान चीमा को दीजी इचाज़त, अगली वीडियो तक के लिए, खुदा हाफिस